कि हैं अब लोग आप सबका हमारे चनल पर बहुत बहुत सौगत है दोस्तों आज हम जो आपके लिए 1000 स्कॉयर फिट का हाउस प्लान लेके आए हैं ठीक है दोस्तों तो जो एलवेशन आपने फ्रेंट थमनेल पर देखा था वो सेम डिक्टो ऐसा ही इसका इस ड्राइंग का इस घर का इलिवेशन होने वाला है ठीक है दोस्तों तो चलिए इसको मैंने ड्राव कर रखा है आप लोगों के लिए मैं एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा कि कैसे बिना आटोकेट सॉप्टवेर के आप हाउस प्लान कर सकते हो और डिक्टो विद फुल डिटेल के साथ ठीक है दोस्तों तो यह सायद हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा और उमीद करता हूं कि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे और सिप स्टार्ट करने से पहले गर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सस्क्राइब करें और विल के आइकन को भ करती हमारी है ठीक है दोस्तों जोकि हमारी 15 से 16 फिट के आसपास कहर ही電 और इसमें आप आराम के सकते हो ठीक है दोस्तों आपनले पुर्श को आइस साथ हमने भी आहरा से तो हम हम इसके दो मेन इंट्रीगेट है, ठीक है दोस्तो एक तो यह हमारा इंट्रीगेट है दूसरा एक drawing room से हो के जो उट्री करता है वो तो हम drawing room से हो करके जाएंगे तो पूर्ट से और drawing room के level से 2, STEP यानि की गर 7 inch का step है तो 14 inch ऊपर इसका height level जो पीछे के पूरे घर का height level लहेगा पोर्ट से वो 14 इंच उपर height level लहेगा तो दो step यहाँ पे भी आप construct करोगे ठीक है दोस्तों तो इससे दो step से उपर आप drawing room में जाओगे जिसका size approximately 11 गुड़े 11 है ठीक है दोस्तों और इसी से एक combined toilet दिया है जिससे कि जो guest हमारे आते हैं वो घर के अंदर जाके bathroom को use ना करें ठीक है दोस्तों और साथ साथ हम इस wall पे इसकी window लगाएंगे जो कि 7 into 5, 7 feet by 5 feet की होगी ठीक है दोस्तों और यह हमारा lawn area है ठीक है दोस्तों अब हम घर के अंदर entry करेंगे drawing room से और यह हम direct entry जो है वो lobby में जाएगी और यह हमारा lobby से ही attach हमारा क्या होगा एक kitchen है जिसकी window हमारी stairs के उपर हो जाएगी और इसके just sat के एक पूजा room है ठीक है दोस्तों और इसी lobby में यह जो area हमारे पास space है यहाँ पे आप dining area बना सकते हो ठीक है दोस्तों और इसी lobby से connected एक bathroom प्लस toilet है जो कि common toilet on bathroom है घर का कोई भी member आप इसे use कर सकता है ठीक है दोस्तों अब हम चलते हैं अपने room की तरफ room number रूम नंबर एक की तरफ तो room number एक का जो size है वह 11 फिट एप्रॉक्समेटली 11 11 बाई 11 फिट है ठीक है दोस्तों और इससे भी ventilation मिल सके रूम नंबर दो के लिए जो toilet है मैंने OTS से ही इसका connection दे रखा है आप चाहो तो इसको room से भी कर सकते हो connect ठीक है दोस्तों और इस OTS को आप दूसरे परपस से भी यूज कर सकते हो वासिंग मसीन मसीन रख सकते हो cooler या AC के लिए जो आप लगाओ गया विंड़ो ऐसी लगाते हो तो भी जो विंड़ो ऐसी है उपर उसकी जो गैस होगी वह उपर क्यों जा सकती या आप स्प्लेट एसी भी लगाते हो तो पाइप वाइप आपके OTS से होके निकल जाएंगे ठीक है दोस्तों तो यह है पूरा plan ground floor plan है ठीक है दोस्तों उम्मीद करता हूं यह आपको समझ में आया होगा हमारा next जो वीडियो होगा तो यह होगा कि हम कैसे इसको ड्रॉ करें कौन कौन से steps follow करने होते हैं जिसकी बज़े से हम यह map घर पे ड्रॉ कर सकते हैं ठीक है दोस्तों तो चलते हैं चलिए मिलते हैं next वीडियो में उम्मीद करता हूं यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज मेरे चनल क को सब्सक्राइब करें और विल के आइकन को भी दबा लीजिए जिससे कि ऐसे वीडियो के नॉटिफिकेशन्स आपको तक पहुंचते रहे हैं